सागर में करोना के बढ़ते हुए केसिस को देखते हुए आज डिस्टिक लेवल के क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप की बैठक आयजित की गई थी बैठक में ये बात निकल के आई है कि सागर जिला मुख्याल है मकरोना और कैंट सदर शेतर में अभी पिछले साथ दिनों में प्रकरणों की सेंस्था बढ़ी है इसलिए हमने इन रणे लिया है कि सागर और इससे लगे हुए चेतर में मकरोना और सदर कैंट में कोई भी बड़े मेले बड़े कार्कम का योजन अभी अनुमती नहीं दी जाएगी और अगर कोई मेले या बड़े कार्कम चल रहे हैं उनको इसके गित किया जाएगा इसके साथ ही मास्क लगाने और सेनिटाइजर का उप्योग करने के लिए एक अभियान शुरू किया जाएगा रोकोटो का अभियान बड़े प्रमाने पर शुरू किया जाएगा जहां साथनिक स्थान पर कोई वेक्ति बिना मास्के पाई जाएगे तो उनके उपर फाइंड भी लगाया जाएगा हंडर्ड रुपीस का फाइंड उनसे वसूल किया जाएगा हमने ये भी कहा है कि जो भी नए केस मिल रहे हैं उनका कंट्रोल कमांड सेंटर से वीडियो कॉंफेंसिंग के माध्यम से लगातार उनका मॉनेटरिंग होगा और उनके कॉंटेक्ट ट्रेसिंग भी अब पहले की तरह से की जाएगी और जो भी वक्ति पास्टिव केस के संपर्क में आए हो उनको भी हम कुरंटाइन करेंगे मैं सागर जिले के सभी निवासियों से अन्रोद करना चाहूंगा कि आप एक तो वैक्सिनेशन जरूर कराएं दूसरा करोना के केसेज अभी बढ़ना फिर से शुरू हो गया है साथानी बढ़तें, मास्क लगाएं, अपने हाथ को सेनिटाइजर या साबून से दोते रहें बाहर नहीं निकले, अगर बहुत आवश्यक है बाहर निकलना तो वहाँ पर आप समाजिक डूरी बनाए रखे